प्रधानमंत्री और भाजपा को मिल रही।
ओके भाई, हमें तो बड़ा मजा आ रहा है। मैंने तो इसीलिए पूछा था मोदी वर्सेस राहुल से ये लड़ाई जो मोदी वर्सेस प्रियंका हुई है, थोड़ा इसमें भी दिलचस्प एक जंग हुई है, क्योंकि priyanka gandhi अभी तक इलेक्टोरल डेब्यू कर नहीं पाई हैं, कर नहीं रही हैं, लेकिन जब वो बोलती हैं तो अच्छा बोलती हैं और मजा आता है। सिद्धार्थ, आप, आपको कैसी लग रही है ये मोदी वर्सेस प्रियंका की लड़ाई और इसमें कौन जीत रहा है बताइए? इतना भावनात्मक भाषण दे रही है priyanka gandhi, तालियां तो खूब पड़ रही हैं उस पर।
देखिए मानक जी, मैं तो पहले तो इसी पर आपसे विनती करूंगा कि ऐसा अन्याय भी मत करिए। आप मोदी जी की और प्रियंका जी की तुलना करेंगे तो देश के साथ अन्याय हो जाएगा। एक वो व्यक्ति हैं जो 22 साल से हेड ऑफ गवर्नमेंट है, जिनके पास गवर्नेंस का ऐसा ट्रैक रिकॉर्ड है, जिन्होंने देश में एक नए टाइप ऑफ politics करके दिखाई है, जिन्होंने ऐसा करके दिखाया कि कैसे इस देश में डेवलपमेंट की बात के साथ-साथ विकास और विरासत को लेकर चला जा सकता है। और दूसरी तरफ कौन है जिन्हें आज तक कोई चुनाव नहीं लड़ा, जो पंच का चुनाव तक नहीं लड़ी, उनसे कैसे तुलना की जाएगी? मतलब अभी तो मेरे को क-, कई बार खराब लगता है प्रियंका जी के लिए, वो डिजर्व करती थी इस बार लड़ना, रायबरेली से उनको लड़ना चाहिए था, पर जैसे वो मूवी का डायलॉग है ना, राहुल जी ने वही बोल दिया, मम्मी का, बहन का, दामाद का, सबका हिस्सा खा गया रे तेरा राहुल।
हाँ।
अरे सबका मौका खा गए राहुल जी, आए और आके बोला रायबरेली से भी मैं लड़ूंगा, वायनाड से भी मैं लड़ूंगा, और दोनों जगह से लड़ करके चुनाव, और मैं ही हूं जो congress पार्टी को आगे लेकर जाऊंगा।
हाँ।
तो ऐसी मैं फिर से विनती करता हूं आपसे, ऐसी तुलना आप मत करिए।
अच्छा।
दूसरी बात, अभी
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
भ्रष्टाचार की बात चल रही थी, उन्होंने क्या बोला? उन्होंने कहा कि हमारे दौर में तो ऐसा नहीं होता था। उनके दौर में क्या होता था मानक जी, याद करके रूह कांप जाएगी।
हाँ, बताइए ना क्या होता था, बताइए।
क्या होता था? अरे अगस्टा वेस्टलैंड होता था, बोफोर्स होता था, कॉमनवेल्थ होता था।
नहीं, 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 मैं भ्रष्टाचार की बात नहीं कर रहा हूं।
सुनिए, उन्होंने कहा भ्रष्टाचार हमारे दौर में ऐसा नहीं होता था।
नहीं, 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 एक मिनट, यहां उद्योगपतियों से कैश लेने की बात हो रही है, भ्रष्टाचार का मसला नहीं है।
हाँ, उसका भी जवाब, अरे उसी, उसी पे आते हैं ना।
हाँ।
तो ये जो कह रहे हैं, पहले तो इनका दौर एक बार याद तो करिए, मेरी रूह कांप गई, आप बोलने भी नहीं दे रहे। Agusta Westland, Bofors scam, Dewas scam, Commonwealth, IPL, provident fund scam, मतलब ए से लेकर के जेड तक की श्रृंखला थी, कोल घोटाले से लेकर के टू जी क्या क्या नहीं किया, और ये लोग जाकर के बोल रहे हैं हमारे दौर में ऐसा नहीं होता था।
नहीं। हाँ।
अब मैं बात पूरी कर दूं। दूसरी बात, इन्होंने कहा कि पैसा बोरों में भर के आता है, पता नहीं ऐसा आता था नहीं आता था। अरे इनका दौर तो अभी भी चल रहा है, साढ़े तीन सौ करोड़ मिले, बोरों में भी नहीं भरे गए, ट्रक मंगवाना पड़ा, ट्रक मानक जी ट्रक मंगवाना पड़ा।
हाँ।
अभी मिले सैंतीस करोड़ रुपए, गिनती हो रही थी, दो मशीनें बंद हो गई क्योंकि गर्म हो जाती हैं, कैश काफी है, उनको गिनने में फिर उनको देरी होती है पूरा गिनने में। अरे इनका दौर जैसा हो जहां पर भ्रष्टाचार लूट की पराकाष्ठा पार हो चुकी हो, वो लोग ऐसी बातें ना करें। तीसरी बात, अंतिम बात उन्होंने कही कि जमीन खिसक रही है इसलिए ऐसा हो रहा है। जमीन खिसक रही है, अरे जिसके पास नेता है, जिसके पास झंडा डंडा है, जिसके पास कैडर है, जिसकी रैलियां अपरंपार हो रही हैं, जिसके साथ अपार जन समर्थन है, वो जमीन खिसक रही है। जिसके पास ना नेता, ना नियत, ना नीति, कुछ भी नहीं है, जिसको यह तक नहीं पता कि 15 अगस्त पर हम जीत गए तो झंडा कौन फहराएगा, जिसको यह तक नहीं पता कि हमारे हमारे गठबंधन का झंडा लेकर के कौन चल रहा है, जिसमें आपसी कलह इतनी हो, जमीन तो उनकी बची नहीं, खिसकेगी क्या।
अच्छा ठीक है, ओके, अच्छा ठीक है, आप आप
इसीलिए मैं एक बार महिमा जी से भी आग्रह करूंगा, थोड़ा सा रियलिटी चेक खुद खुद को दे, बीच में दे दिया करिए, और आपसे आग्रह करूंगा ये तुलना मत करा करिए, थोड़ा अन्याय हो जाएगा।
सिद्धार्थ, ओके सिद्धार्थ, नहीं नहीं एक एक मिनट, मैं फिर से पहले इसका जवाब देता हूं। देखिए तुलना तो इसलिए हो रही है ना क्योंकि दोनों आमने सामने आ गए। आप तो ऐसे कहेंगे मोदी और राहुल की तुलना भी मत करिए भाई, तो नहीं सुनिए, अच्छा रा, राहुल से तुलना मंजूर है आपको, rahul gandhi से मंजूर है, priyanka gandhi से मंजूर नहीं है,
नहीं नहीं कर लिए, अरे खड़गे जी से कर लीजिए, उनसे कर लीजिए, राहुल rahul gandhi से कर लीजिए, ये congress को बुरा लग जाएगा, ये congress को राहुल जी से तुलना नहीं करें।
नहीं।
अरे दो जगह से चुनाव लड़ रहे हैं शहजादे परिवार के, उनसे तुलना नहीं करिए, पर आप करिए उनसे जिनको बेचारे खुद नहीं टिकट मिली।
अच्छा ओके, तुलना ठीक है, ओके। तुलना से मेरा मतलब यह है कि आज आमने सामने जो दो बड़े नेता आ गए हैं, अब आप कहेंगे बड़ा नेता भी मत बोलिए, बड़ा चेहरा कह लीजिए, बड़ा चेहरा कह लीजिए, चलिए, क्योंकि हमारा हमारा भी यह मानना है, देखिए बड़ा नेता उतना ही बड़ा होता है जितने उसको वोट मिलते हैं, ठीक है, ठीक है, वो अभी चुनाव लड़ी नहीं है, लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया और जो महिमा पूछ रही थी उसका जवाब आप दीजिए।
नहीं नहीं, वो परिवार की है, वो बड़ी है, वो परिवार की है। देखिए ऐसा नहीं कहिए, वो वो पोती है प्रधानमंत्री की, वो बेटी है प्रधानमंत्री की, और वहां पे बड़े होने का क्राइटेरिया यही है, बड़ा बोलिए आप, बिल्कुल कोई बात नहीं, बस पूछिए। हाँ
आखिर आप, आपको मजबूर होना पड़ा ना अडानी, अंबानी और ये कैश के मामले पर बोलने के लिए। rahul gandhi जो दो तीन साल से ये मुद्दा उठा रहे थे, चुनाव के बीच में प्रधानमंत्री को उस पर बोलना पड़ा, क्यों?
देखिए मानक जी, इसको मजबूर होना नहीं कहते, इसको कहते पीछे से आके पूंछ पकड़ लेना। पीछे से आकर के पूंछ पकड़ी गई है इनकी। अरे इतने दिन से राग रट रहे थे, अडानी अंबानी अडानी अंबानी, रोज सुबह उठते थे माला जपते थे, फिर इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पे कहने लगे कह रहे इन्हीं के चंदे से चल रहे हैं,
अपनी खुद की पूंछ पकड़ ली क्या? अपनी खुद की पूंछ पकड़ ली लगता है।
हाँ,
इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का चंदा आया तो पता लगा दोनों ने चंदा ही नहीं दिया, भाजपा को तो छोड़िए चंदा ही नहीं दिया, फंस गए। उन्होंने कहा बोले क्या, कुछ दिन तो खींचा, पर राहुल जी की गाड़ी बड़ी स्लो है।
नहीं नहीं नहीं, आ, नहीं नहीं, आप आप गलत तथ्य बोल रहे हैं, नहीं आप गलत कह रहे हैं, उनकी सब्सिडरी कंपनीज ने, उनसे जुड़ी हुई कंपनियों ने चंदा दिया है।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक तथ्य बोल रहा हूं। नहीं, अरे ये बात तो राहुल जी भी नहीं बोल रहे, ये बात तो राहुल जी भी नहीं आके बोल पाए, क्योंकि उनको पता चल गया कि जो नंबर वन इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का चंदा देने वाला था उसने तो सबसे ज्यादा टीएमसी को दिया, दूसरे को डीएम को दिया।
हाँ नहीं नहीं, वो फैक्ट है, वो फैक्ट है। तो जरा बताइए ना, इसका मतलब यह कि ये बोरों में भर भर के टेंपो में राजनीतिक दलों को चंदा पहले जाता था क्या, और अब जाना बंद हो गया है क्या, ये कहना चाह रहे हैं क्या आप?
दे देखिए मानक जी, सैंतीस करोड़ रुपए जो बच गए, बचे हुए तो बोरे में भर के राहुल जी को गया था ना, जो नेता के पीए के नौकर के हाथ से सैंतीस करोड़ मिला, उसका बचा हुआ राहुल जी पे जा चुका है।
नहीं नहीं, आप दो इश्यूज मिक्स कर रहे हैं। नहीं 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 नहीं, एक, एक आप दो इश्यूज मिक्स कर रहे हैं। मैं फिर पूछ रहा हूं, अगर आप rahul gandhi पर और congress पार्टी पर यह आरोप लगा रहे हैं अदानी अंबानी से कितना कैश लिया बोरों में, तो ये तो बताना पड़ेगा आपको। इसका मतलब सारे दल लेते हैं क्या? क्या bjp भी लेती है क्या?
चलिए अब मैं अब मैं बिल्कुल सीरियस जवाब देता हूं।
हाँ बोलिए।
देखिए मानक जी क्या है, मैं आपको बड़े तथ्य पे जवाब देता हूं। आज इलेक्ट्रॉल बॉन्ड की व्यवस्था वापस जा चुकी है। ये कैसे ले रहे हैं सब चंदा?
2014 से पहले कैसे लेते हैं? मैं अपने दल के लिए बोलता हूं और चैलेंज करता हूं, वो हर पॉलिटिकल पार्टी पहले कैश में डोनेशन लेती थी, बीस हजार का बार था।
हाँ।
हमारी सरकार ने उस बीस हजार को आकर के दो हजार पे किया। हमने बोला कि नहीं, आपको व्हाइट में देना है। congress पार्टी, congress को छोड़ दीजिए, पॉलिटिकल सेटअप में कैश में चंदा लेने का सबसे बड़ी प्रथा थी और सब पॉलिटिकल पार्टियां कैश में लिया करती थी। हम उसी को खत्म कर रहे थे और उसी को हम आगे भी खत्म करेंगे।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक मिनट, एक मिनट सिद्धार्थ, मैं आपकी दाद दे रहा हूं, मुझे आपकी दाद देनी पड़ेगी।
और जी
आपने ईमानदारी से कम से कम यह तो माना, राजनीतिक दल पहले कैश में चंदा लेते थे और अब इलेक्टोरल बॉन्ड सुप्रीम कोर्ट से खारिज होने के बाद एक बार फिर पुरानी व्यवस्था लौट आई है।
मानक जी, इसमें आप मेरी, आप मेरी ईमानदारी क्यों मान रहे हैं?
मैं दाद दे रहा हूं आपकी। नहीं,
देश के गृह मंत्री जी ने मंच पर बोला कि 82% चंदा बहुत सी पॉलिटिकल पार्टियों का कैश में आता, वो बैलेंस शीट में लिखा जाता था।
ओके, यस, एब्सोल्युटली, ओके,
पर मैं, मैं मानक जी, मैं उसको नहीं गिन रहा हूं जो राहुल जी के घर जाता था, मैं उसको नहीं गिन रहा जो 10 जनपद जाता था, उसको नहीं गिन रहा, मैं बैलेंस शीट वाली की कह रहा हूं।
अच्छा ठीक है, ओके, ऑल राइट। अब, अब मेरे दर्शकों के लिए राष्ट्र की।